हेलो एंड नमस्ते मेरा नाम है सालू एंड वन्स अगें वेलकम तू मैं चैनल चालू ब्यूटी एंड फैशन वेर आई टॉक अब लॉट ऑफ ब्यूटी एंड फैशन कॉंटेंट तो अगर आप इस तरह की कॉंटेंट में इंट्रस्टेड एसो प्लीज मेरे और भी वीडि प्लीज कंसिडर सब्सक्राइब तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ इसके पहले मैंने होली क्लोधिंग हैक शेयर करा था अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो प्लीज चेक करिएगा आपके लिए वो जरूर जरूर हेलफुल होगा एंड सेकेंड ल तो मैंने एक वाइट कुर्ता को यूज करके यहां पर सेवेल लुक्स क्रियेट करा है आप लोगों को यह वीडियो हेलफुल लगे एंड बहुत मैंनत लगती है लुक बुक शूट करने में मैं आपको बोलती हूँ स्टाइलिंग वीडियो शूट करने में बहुत अगर ट को टक करके पेहना है प्लाजो के साथ में दिपिका पडुकों को जब अच्छा लुक आता है बहुत अच्छा लुक लुक नमबर टू मैंने अपने कॉस्ट्यूम को बहुत ही सिंपल रखा है मैंने basic plazo के साथ में कुर्ता को pair करा है अगर आप sun glasses लगाओगे तो आपके आखे भी protected रहेगी और आप classy भी लगोगे तो आप इस तरह के look को भी carry कर सकते हो and sling bag भी carry कर सकते हो अगर आप किसी छोटे मोटे party function organize हुई ही आपके society में तो अपने phone कुछ पैसे आप इसमें easily रख सकते हो and stylish and trendy भी दिख सकते हो तो इस तरह के look को भी आप अपना सकते हो आप चाहो तो jewelry carry करो ना चाहो तो jewelry ना carry करो तो दोनों ही look मैंने दिखाएं आपको for the third look मैंने यहाँ पे इस look को थोड़ा सा elaborate किया है मैंने इसे white salwar के साथ and कुछ junk jewelry के साथ पहना है मैंने यहाँ पे आपको show करने के लिए jewelry को पहना है बट मैं आपको बोलूँगी कि आप खोली के लिए अगर किसी party में जाते हो तो अपने look को फ्लीज थोड़ा सा jewelry को कम से कम पहने and यह आले भट inspired look है आप देखो आले भट का भी यह look जो है बहुत similar है इस look से तो आप भी इस तरह की colorful दुपटे के साथ में अपने कुर्टा को experiment कर सकते हो and आप different different दुपटा को style करके देख सकते हो कौन सा दुपटा सबसे जादा अच्छा लग रहा है and आप चाहो तो चूड़ियां पहन सकते हो but makelis airing थोड़ा सा आप avoid करना होली में तो इसी look को मैंने दो दुपटे के साथ try किया है एक यह tie and dye का जो दुपटा है and दूसरा मैंने बांधनी दुपटे के साथ इसे आप देखो cotton बांधनी दुपटे के साथ try किया है तो आप दोनों ही तरह में से किसी भी look को try कर सकते हो for the next look आपको यहां पे मैंने इसे rib jeans के साथ style करा है अपनी पुड़ा को and आप scarf को styling करोगे अपने hair को protect करने के लिए इसकी short video भी मैंने upload करा था आपने नहीं देखा तो वह भी अच्छे कर सकते हो तो simply आपने scarf को tie कर लेना एक नौट बनाने ला है and test करते हुए उसे अच्छे से टक कर लेना है scarf के अंदर similarly आपको दूसरे साइट से भी इसी तरह कर लेना है and tuck कर लेना है इस तरह के scarf स्टाइलिंग से एक बहुत जादा different लगोगे and जो भी color है आपको hair में जाने का उसमें बिल्कुल भी chances नहीं रहेगा क्योंकि hair बहुत जादा damage हो जाती है holy के color से तो definitely आप इस तरह की styling भी try कर सकते हो scarf को different style में नोट कर सकते हो यह भी एक बहुत अच्छा तरीका है यह तरीका मैंने दिखाया है एक और short video में दिखाया हूँ चाहू तो आप चेक कर सकते हो so इस तरह की jeans के साथ भी आप अपने white furtah को style कर सकते हो this holy festival for the next look this look को थोड़ा सा मैंने मैं जूड़ी के साथ में इसे टीम अप किया style करा है तो अगर आपकी society में party है या किसी और जगा आप holy party के लिए जा रहे हो तो बहुत ही easy इस तरह के look को carry कर सकते हो मैंने यहाँ पे सरारा के साथ में white का उर्टा को style करा है with a kundan choker तो आप भी चाहो तो इस तरह की style को carry कर सकते हो again मैंने वही same purse लिया है क्योंकि जब आप बाहर जाते हो तो आपको एक clutch या purse की जरूरत जरूर होती है I am in love with this look मुझे यह look बहुत जादा अच्छा लगा jewelry आप अपने comfort zone के according रख सकते हो कि आपको होली खेलने कहां पे जाना है so this is my next look moving on to the next look जो मेरा next look है यहां पे मैंने अपने skirt को अपने कुर्टा के साथ में style करा है यह skirt का वी video मेरे channel पे है कि यह सारी से मैंने बनाया था तो वह भी मैं आपको दे दूँग मैंने यहां पे जूड़ी को अपने skirt के color से मैच करा है ताकि थोड़ा जो यह dress है वह मैंने जो यह look book create करा है यह look create करा है वह उसके साथ compliment करें एक दूशरे को तो इस तरह से अगर आपके पास भी कोई skirt है तो आप जूड़ी को थोड़ा matching कर सकते हो जिसे आप जो है more put together लोगोगे और मैंने यहां पे with dupatta and without dupatta दो तरह के look को आपको दिखाया है तो आप जिसमें comfortable हो आप उस तरह के look को carry कर सकते हो so this is my next look moving on to the next and last look last look के लिए मैंने यहां पे एक golden color की पैन को अपने white color के पैना है and उसके साथ एक छोटी सी कोटी पैनी है यह कोटी मेरी एक दूसरी कुरता की जिसे मैंने style करा है तो I hope आप लोगों को मेरा आज का एक कुरता से साथ लुक अच्छे लगे हो please video को like करिये गा yeah यह था video video थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो like कर देना अच्छा नहीं लगा हो तो बिंदास हो के dislike करना and once again happy and safe holy to all of you यह जो मैंने पहना हुआ है अगर इसकी detailing किसी को चाहिए तो मैं इसकी video जो है description box में डाल दूँ में यह चाहो तो check कर सकते हो yeah that's it for today's video मिलती हो स्टुडियो किसी बहुत ही अच्छे content के साथ तिल दन भी एल्दी भी है आप जे किया रहें बबाई लव्यू आज